दोस्तों IPL 2020 में अब तक सभी टीमें 13-13 मैच खेल चुकी हैं, तो वहीं एक टीम है जो प्लेऑफ में क्वालिफाई कर गई है, तो वहीं एक ऐसी भी टीम है जो प्लेऑफ से बाहर हो चुकी है। बाकी छह टीमों का अभी तक कंफर्म नहीं हुआ कि कौन सी टीम प्लेऑफ में क्वालिफाई करने। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं IPL 2020 में कौन सी वो चार टीमें जो प्लेऑफ में क्वालिफाई करने वाली हैं और कौन सी वो चार टीमें जो IPL 2020 के प्लेऑफ से बाहर हो जाएंगे। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, इसमें से आपकी फेवरेट टीम भी हो सकती है, तो पूरा वीडियो ज़रूर देखना। और साथ में अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले देखने को मिले। सबसे पहले बात करते हो जो पहली टीम है प्लेऑफ में क्वालिफाई कर गई है वो है मुंबई इंडियंस। मुंबई इंडियंस अब तक तेरह मैच खेली है, तेरह मैचों में से अठारह पॉइंट के साथ पहले स्थान पर बनी है और पहले स्थान पर ही रहेगी। वो पहली टीम बन गई है जो IPL 2020 के प्लेऑफ में जगह बना चुकी है। वहीं अगर हम बात करें पहली और टीम जो प्लेऑफ से बाहर हो चुकी है वो है Chennai Super Kings. Chennai Super Kings अब तक तेरह मैच के लिए तेरह मैचों में से सिर्फ दस पॉइंट के साथ सबसे लास्ट पोजीशन है पॉइंट टेबल में। अब तक उनके कोई भी चांसेस, एक परसेंट भी चांसेस नहीं है कि वो प्लेऑफ में क्वालिफाई करने वाली है। और अब बात कर लेते हैं उन छह टीमों के बारे में, कौन सी वो तीन टीम है जो प्लेऑफ में जगह बनाने वाली है। पर दूसरी टीम है Royal Challengers Bangalore. Royal Challenger Bangalore के चांसेस थोड़े से ज़्यादा लग रहे हैं क्योंकि उनका net run rate Delhi Capital से बेहतर है और अगर ये एक मैच और जीत जाती है तो प्लेऑफ में जगह बना लेगी, नेट रन रेट भी बेहतर है, लेकिन टॉप फोर में वो हंड्रेड परसेंट रहने वाली है। वहीं तीसरी जो टीम है वो है दिल्ली कैपिटल। दिल्ली कैपिटल के चांसेस थोड़े से कम नज़र आ रहे हैं। अगर किंग्स इलेवन पंजाब मैच जीत जाती है तो अगर दिल्ली कैपिटल अपना मैच हार जाती है आखिरी मैच, तो दिल्ली कैपिटल के बाहर होने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा बढ़ जाएंगे। वहीं चौथी जो टीम है, चौथे पायदान के लिए चार बड़ी टीमें जो लड़ाई कर रही हैं, जैसा कि कोलकाता नाइट राइडर्स है, सनराइजर्स हैदराबाद है, राजस्थान रॉयल्स है और किंग्स इलेवन पंजाब। ये चारों टीमों में से कोई एक टीम जो चौथे पायदान पर रहने वाली है। अब देखना ये होगा कि लास्ट मैच सारी टीमें अपना कौन सी टीम जीतती है, कौन सी हारती है। वैसे आज का मैच बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है चेन्नई सुपर किंग्स और Kings Eleven Punjab. Chennai Super Kings already IPL 2020 के प्लेऑफ से बाहर हो चुके हैं, लेकिन किंग्स इलेवन पंजाब अगर ये मैच हारती है तो वो भी ये मैच IPL 2020 के प्लेऑफ से बाहर हो जाएगी। वहीं अगर राजस्थान रॉयल्स का मैच दिल्ली कैपिटल के साथ है, दोनों टीमों में से काफ़ी इंटरेस्टिंग मैच। अगर राजस्थान रॉयल्स हारती है तो राजस्थान रॉयल्स बाहर हो जाएगी और दिल्ली कैपिटल प्लेऑफ में क्वालिफाई करने वाली है। वहीं रॉयल चैलेंजर बेंगलोर और सनराइजर्स हैदराबाद के बीच का मैच, दोनों दोनों में से कोई भी टीम जीतेगी वो टीम प्लेऑफ में जगह बना लेगी। अब देखना ही होगा कौन सी वो चार टीमें जो प्लेऑफ में जगह बना पाएगी। वैसे मैं आपको बता दूं, मेरे हिसाब से पहले पायदान पे रहने वाली है मुंबई इंडियंस, दूसरे पे रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर और तीसरे पे दिल्ली कैपिटल्स और चौथे पे सनराइजर्स हैदराबाद या फिर कोलकाता नाइट राइडर्स रहने वाली है। वैसे आपको क्या लगता है कौन सी वो चार टीमें जो प्लेऑफ में जगह बना पाएंगे, वो आप हमें comment करके ज़रूर बताना। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतने। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.